हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों हमारी सब्जियों में पालक का एक तरह से देखें तो सबसे महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि ये जो पालक है इसमें तमाम तरह के विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं और जितने भी साग सब्जियां होती हैं उसमें सबसे इजी ग्रोइंग यही पालक होता है। यानी इसको हम बड़े ही आराम से लगा सकते हैं और ठंड के समय में, अभी देखिए विंटर का सीज़न आ गया है, दिसंबर महीना स्टार्ट हो गया है, तो अपने garden में हम पालक के बीज किस तरह से लगाएं और पूरी तरह से ऑर्गेनिक पालक प्राप्त कर सकें, उसका यूज़ कर सकें और उसका हम आ, उसकी पत्तियों का सलाद या उसका जूस बना करके उसका सेवन कर सकें। या ये चाहिए कि हम अपने garden में थोड़े से एरिया में थोड़ी क्यारी बना करके या थोड़ा सा किसी भी कंटेनर में थोड़ा सा पालक लगा लें और डेली उसकी दो चार पत्तियां ऐसे ही कच्चे यूज़ करें। और फ्रेंड्स, आप जानते ही हैं कि पालक कितना स्वास्थ्यप्रद ये ये साग होता है और इसका एक तरह से अगर देखा जाए तो नियमित सेवन करने से आयरन की कमी जो होती है वो कभी हो नहीं पाती है। तो चलिए देखते हैं कि हम किस तरह से ठंड के समय में और या किसी भी मौसम में जो पालक लगाएं तो उसका क्या प्रोसेस है, क्या तरीका है। तो इसके लिए आप कोई कंटेनर ले लें और आप देखिए कि मैं किस तरह से लगाता हूँ। लोगों को लगाने का तरीका अलग-अलग होता है पालक, लेकिन मैं किस तरह से लगाता हूँ आप पूरा प्रोसेस ध्यान से देखिए। और मैं दोस्तों सक्सेसफुली पालक हर साल लगाता हूँ और लगभग हर सीज़न में, बरसात को छोड़ करके लगभग हर सीज़न में ही पालक लगाता हूँ। तो इसके लिए आप थोड़ा सॉइल ले लें, ऐसी मिट्टी लें जो खूब भूरभूरी हो। और अगर आपके यहाँ जो garden सॉइल है अगर वो उसके उसमें बड़े-बड़े लम्ब्स हो तो उसको अच्छी तरह से इस तरह से पीस दीजिए कि पूरी तरह से भुरभुरी हो जाए मिट्टी। और फिर कंटेनर में पुरानी जो garden किचन वेस्ट से निकली हुई सब्जियां होती हैं सूखी, उसको आप डाल करके और उसके ऊपर आप देखें किस तरह से मैं कोको पीट जो है, ये एक तरह से दूसरी तरह का कोको पीट है दोस्तों, ये मार्केट का नहीं है। तो इसको मैं कंटेनर में डाल करके और जो मिट्टी मैंने तैयार, ये garden सॉइल है दोस्तों, ये गमले की मिट्टी है और इसमें बड़े-बड़े लम्ब्स पड़े हुए थे तो मैंने उसको पूरी तरह से चूर-चूर कर दिया है। और इसमें वैसे भी काफ़ी, क्योंकि ये ऑलरेडी बड़ी पौष्टिक है ये मिट्टी, यानी पौधे के लिए यानी पालक के लिए बहुत ही अच्छी है ये।
और इसको मैंने इस तरह से बिछा लिया, आप ध्यान से देखते रहें। और फ्रेंड्स, और इसको मैं इसी तरह से कुछ दिन के लिए रख दूंगा। अब ये देखिए, तीन चार दिन के बाद मैं इसमें हल्की सी गुड़ाई कर दे रहा हूँ। तीन चार दिन मैंने इसलिए रख छोड़ा था क्योंकि वो जो नीचे मैंने किचन वेस्टेज वगैरह मिलाया था वो पूरी तरह से मिट्टी में सेट हो जाए। और इसके बाद ऊपर से हल्की सी गुड़ाई करके और एक बार मिट्टी को फिर से पूरी तरह से भुरभुरी बना देते हैं। अगर अब आपके पास रेतीली मिट्टी हो तो वो और भी अच्छा है, रेतीली मिट्टी कहीं से मिल जाए, क्योंकि जो पालक होता है ना उसकी जड़ें जो है थोड़ी कमज़ोर होती हैं और छोटी जड़ें होती हैं, तो इसके लिए बहुत गहराई वाला कंटेनर आप न लें, कोई ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी कंटेनर ऐसा ले सकते हैं और किसी भी कंटेनर में आप पालक उगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप बीज को अच्छी तरह से छिड़क दें और ऊपर से लगभग आधी इंच के बराबर मिट्टी की एक तह और बिछा दें। देखिए, बीज छिड़कने के बाद अगर आप दूर दूर बीज छिड़केंगे तो आपके पौधे बड़े बड़े होंगे, और अगर पास पास छिड़केंगे तो पौधे घने तो हो जाएंगे लेकिन ज़्यादा बड़े नहीं हो पाएंगे। तो अपने किचन garden में या टेरेस पर थोड़ा सा पालक उगा लेना हमारे लिए बहुत ही बेहतर है। और फ्रेंड्स ये देखिए, ये लगभग चार पाँच दिन के बाद ये इतने बड़े बड़े अब ये पालक हो गए हैं उग करके, और इसमें थोड़ा सा पार्सलेन भी उगाया है, तो इसको फ़िलहाल मैं हटा देता हूँ। पार्सलेन भी बहुत काम की चीज़ होती है, लेकिन पालक में से, इसके कंटेनर में से मैं इसलिए हटा दे रहा हूँ ताकि पालक के ऊपर जो है ज़्यादा लोड ना पड़े, इसको एनर्जी मिलती रहे नीचे से। सारे ये पार्सलेन यानी फ्रेंड्स मैं इन सब चीज़ को वीड्स नहीं मानता हूँ, इनका भी इस्तेमाल, पार्सलेन की भी बड़ी अच्छी सब्ज़ी बनती है, लेकिन पार्सलेन बरसात के समय में बहुत अच्छी तरह से उगता है। ये देखिए एक टमाटर का पौधा भी उगाया है, तो इसको भी मैं धीरे से हटा दूंगा, किसी अदर कंटेनर में लगा दूंगा। तो जैसा भी मैं बता रहा था कि पालक की कुछ पत्तियां डेली ऐसे ही कच्चे खा लेने से शरीर में आयरन की कमी नहीं हो पाती है, लेकिन ये अगर अपने garden का हो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मार्केट में जो पालक मिल रहा है ना वो पूरी तरह से यूरिया से भरपूर होता है। और दोस्तों ये देखिए, ये अब मेरा पालक इतना बड़ा बड़ा हो गया है। ये पालक देखिए बड़ा अच्छा लगता है अपने यहाँ उगते हुए इस तरह से देखना पालक को। देखिए, लेकिन अभी इसकी हार्वेस्टिंग नहीं करूँगा, अभी थोड़ा इसको और बड़ा होने दूंगा। और उसके बाद जो है पा, पालक बहुत जल्दी आप इसको जब भी आप कट करें ना तो पूरा पालक न उखाड़ें, आप थोड़ा सा कैंची से जड़ के ऊपर से थोड़ी ऊंचाई पर कट कर लें, जिससे कि आपको एक बार फिर यानी पालक एक बार अगर आप लगा लेते हैं ना तो आप लगभग तीन चार बार पालक प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों ये देखिए पालक इतने बड़े बड़े हो गए हैं, तभी अचानक एक दिन पानी बरस गया तो पालक के ऊपर थोड़ा सा असर पड़ा है, हालांकि पानी बहुत बहुत ज़्यादा नहीं बरसा था, हल्की फुहारें अभी जो साउथ में यानी आंध्र प्रदेश में जो तूफ़ान आया था उसकी वजह से इधर का मौसम थोड़ा गड़बड़ हो गया था। तो अब देखिए पालक कितने बड़े बड़े हो गए हैं। ये अपने घर का पालक तो ऐसा ही है कि बस एक तोड़िए और बस मुंह में डाल लीजिए, एक दो पत्ती इसका पूरे जाड़े भर इस तरह से अगर डेली सेवन किया जाए तो शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है दोस्तों, क्योंकि अपने पालक घर का पालक है। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि आपको पूरा प्रोसेस आराम से समझ में आ गया होगा और बड़ा आसान है इसको उगाना। आप मिट्टी तैयार करके बस पालक के बीज उसमें छिड़क दीजिए और बड़े आराम से आपको पूरे ठंड के समय में पालक मिलता रहेगा। और गर्मियों में भी पालक इसी तरह से लगाया जाना चाहिए। बस थोड़ा सा उस समय पानी की ध्यान में रखना चाहिए कि पानी बराबर मिलता रहे और मिट्टी हमेशा नमी, उसमें नमी बराबर रहनी चाहिए, क्योंकि अगर नमी नहीं रहेगी तो पत्तियां जो है पीली पड़ने लगेंगी। और बस पालक ग्रोइंग प्लांट है तो इसको आप लगाइए और इसका आनंद लीजिए। तो दोस्तों, thanks for watching.